हेलो वाच्छर्स सब्सक्राइब जरूर कर लेना वरना तो होती है कहानी की शुर्वार लेटे हुए साई कुमार और उसकी पतनी के साथ ये दोनों है सुरिया के मम्मी पापा और ये है सुरिया की बहन भद्रा लेटे हुए सुरिया की मम्मी बोली कुछ तो करना पड़ेगा वरना लड़का तो आँच से निकल ही जाएगा बहुत मार कुटाई करने लगा है आजकल लेकिन साथ ही है एक अफसोस की बात फोर्थ स्टेज कैंसर है सुरिया की मम्मी को जो हमें पता चलता है उसी रात और य कि गाइज सुरिया का मामा मामा रही है बलकि कंस मामा है अपनी ही बीवी को शराब पी कर आए दिन मारा करता था तो सुरिया की मा ने उन दोनों को उस से कहीं दूर गुमनाम जगा भेज दिया ताकि वो थोड़ी शांती के साथ लाइफ जी सकें मगर मामा तो आखिर हरामी है तो पेक के मारा पत्थर जो लगा जाकर सीधा दर्वासे पर अंदर साइकुमार और पत्नी टालने की कुशिश कर रही है शराबी को मगर इधर अपना हीरो सुरिया उठाया मशाल और पोना अबैमामा रुक जाता है किधर जो कि उस समय भाग रहा था बाइक पर पैट कर अलाकि वो उसे पकड़ नहीं पाया वरना खड़े खड़े पिटाई कर देता तो सोची कि सूरिया को तो अब जरूर समझाना पड़ेगा किसी भी तरह आइडिया लगा कर इसको रास्ते पे लाना पड़ेगा तो माने निकाला एक आइडिया और समझाई देखो बेटा इत तुमें गुस्स्टा होना है जैसा कि सूरिया की मा फोथ स्टिच कैंसर मे थी तो उनकी हो जाती है मौश मगर उसी दिन आगया सूरिया का मा म और गालिया दिने लग गया कहने लग गया मुझे बतायवी olm नमर गई मेरी बीवी और बेटी कहा है तो जरूर नर्क में जाएगी और बहुत सारी गालिया देने लग जाता है एक चपल फाइक के वो मारता है जो कि सूरिया की मा के मुँपे लगता है जी इस पर भाई सहाब सूरिया तो बहुत ही गुस्टा होता है तो वो आगे से शनिवार को ही गुस्सा करता है इसके बाद cut to scene जहां सूरिया अब बड़ा हो चुका है तो आगे किसी को in short सूरिया की लाइफस्टाइल को साइक हुमार करते हैं डिसकस बताते हैं कि मेरा बेटा तो एक insurance agent है मगर शनिवार को कर देता है अपने targets को crush बोले तो बहुत मार मारता है यार हपते वर अपने डायरी में बुरे काम करने वाले लोगों का नाम लिखता है और शनिवार को उनका काम तमाम करता है बोले तो हाथ पर सर फोड़ता है भाई जान से नहीं मारता एक बात तो बताना भूली गया गाई मामा की बेटी जिसका नम कल्लू था याद है न सुरिया आज भी उससे बहुत प्यार करता है और आज भी उसका दिल उसी के लिए धड़कता है तेलगु भाशी शेत्रों में और महराष्ट के भी कई शेत्रों में मामा की बेटी से शादी करना बड़ी मामूली बात है गाई So no offense वो अब भी कल्लू कहीं इंतिसार कर रहा है अपनी बेहन की शादी में उसके ससुर को भोडा क्योंकि साले ने सूरिया की मरी हुई मा के बारे में कुछ भूरा भला बोला जिससे तूट गया भद्रा और सूरिया का नाता सूरिया के घर अब कोई भी भद्रा के ससुराल से नहीं आता जाता आगे हमें चारूलता को दिखाया जाता है जो की असब में वही कल्लू है जिससे सूरिया बहुत प्यार करता है हाँ हाँ मामा की बेटी और साथ ही मुवी के विरन दयानंद को भी इंट्रड्यूस किया जाता है जिसमें एक प्रतिशत भी दया नहीं है बाई बाई दवे वो इंस्पेक्टर है उसी स्टीशन का जिसमें चारूलता लेडी कॉस्टेबल है तो बात कुछ ऐसी है दयानंद और कुर्मानंद दो भाई हैं कुर्मानंद ने धोके से बाप की पूरी प्रॉपर्टी हडप दी तो दयानंद के हाथ लगा बाबाजी का थुल्लू इसी लिए कुर्मानन्द के एकउन्टेंट को दयानन्द ने पकड़ा और सुजा दिया लुल्लू ताकि सीधा कर सके लुलू मगर यार उसे तो फरक ही ने पड़ा तो छोड़ दिया उसको मगर तभी आया फोन बताओ लाइन में है कौन पूर्मानन्द बोला मेरे एकउन्ट गोवर्धन को छोड़ दे, जमीन के पेपर्स पर साइन में कर दूँगा, मगर तब तक तो दयानद ने छोड़ी दिया था गोवर्धन को, मतलब गई भैस पानी में, बाप की प्रोपर्टी की जमीन का हिस्सा था दयानद का, लेकिन कर लिया बड़े भाई कुर्मानद में कबजा, तो केस कर दिया इस्पेक्टर दयानद ने, मगर लोगों ने दिया बड़े भाई का साथ यहां तक की इलेक्शन भी जीता दिया, इलेक्शन जीतने के बाद नहीं करता, कुर्मानद पबलिक तक से बाद, इसी लिए बदले की आग में जलता दयानद, देता है उनको लातम लात, मतलब बहुत सताता है यार, आगे चारू लता, जिसका दिल है बहुत अच्छा, बचाना चाहती बस्ती वालों को, जिसको द किसमत बेना यार बस मिना देती है, क्या इसी को टुरूल अप कहते हैं? तो आगे बहुत सारे चीज़े होती है, सुरिया अपने पापा को बता देता है कि उसे इक नंकी से प्यार हो गया है, चारू लाता को जो कोई भी परिशान करता है, सुरिया उसको शनिवार को बहुत इसी दोरान हो जाती है एक बच्ची घायल जिसके लिए चारू लाता सुरिया को फून करती और सुरिया उसको बचा लेता है, दोनों सिच्वेशन से थोड़ा परिशान थे और कर रहे थे बाते, पहले सुरिया ने जिसकी कुटाई की थी, वहां आकर मारने लग गए लाते तो सुरिया ने वही पर कर दी सब की कुटाई, तो अब चारू लता भी जान गई सुरिया की सचाई, इधर दयानन्द बना रहा है प्लान, कि कैसे लेगा वो अपनी भाई की जान, इधर सुरिया भी बना रहा है प्लान, बस्ती वालों को इंसाफ दिलाकर कैसे बस्ती वालों का मान वेसिकली वो दयानंद को गिरफतार करवाना चाहता है क्योंकि एक बच्ची की जान जाते जाते बच्ची थी तो शनिवार को लड़का मार कुटाई ना करे इसलिए सूरिया के पिता ने फिला दिया नींद की गोली तभी आई बहन भद्रा और पापा से बोली मेरा अपने पती से चगड़ा हो गया बाकी खुदी समझ लो दोस्तो लेकिन तभी बहुत सारे लोग सूरिया को मारने आ जाते हैं क्योंकि सूरिया ने शनिवार बोल बोल के ना इतने लोगों को पेला है कि भाई सहब हर दस मिनट में कोई न कोई उसको मारने आता ही रहता है लेकिन सूरिया तो है बेहोश और आखिर कौन अब उसे बचन सकता है मगर पापा ने लगाई आवाज तो होश में आकर सूरिया सबको उठा उठा कर पटगने लगता है और अपनी बेहन को देखकर थोड़ा इमोशनल भी हो जाता है जिसके बाद सीधा वो दयानंद को कूटने जाता है मगर तभी सूरिया आकर लगा देता है वाट जिससे दयानंद के चेरे में लग जाता है काट एक तम विंडन स्टाइल में जिसमें कूरवानंद बचकर भाग जाता है मगर उसे एक गलत फहमी हो जाती है गलत फहमी ये कि मूपर कपड़ा लगाया आदमी कूरवानंद को मारने आया था और दयानंद ने उसे बचाया और दोनों भाई साले एक हो गए और मास्क मैन के पीछे दोनों पड़ गए क्योंकि असल में दोनों ने ही शकल तो नहीं देखी है सूरिया की तो सूरिया भी आइडिया निकालता है कि खुद ही पुलिस अस्टेशन में जाकर कंप्लेन करता है कि शनिवार वाले ने उसे भी मारा है जिस वज़ा से बस्ती वालों को दयानद बहुत मारता है और सूरिया को ही पहचानने को बोलता है ये सब कुछ देख के सूरिया बहुत तूर जाता है मगर पापा बोलते है असली गुस्सा वही है जो अपने साथ हिम्मत ली कराए देखा दोस्तो हम लोग हर मुवी से कुछ न कुछ सीखी लेते हैं तो गया सूरिया सीधा बस्ती वालों के पास और करने लगा कोशिश जगाने की बस्ती वालों की अंदर की आग मगर कुर्मानन जान गया सच्चाई असल मारने आया था उसका ही भाई मगर कुर्मानन ने दया को मार दिया और इलजाम सारा सूरिया पर लगा दिया और चारूलता को बस्ती वालों के सामने ही मारने लग गया तभी आया सूरिया जिसको शुरू शुरू में दयानन ने खूब्ध होया मगर बाद में खाके पिटाई साला दयानन भी रोया लता एक दूसरे के हो जाते हैं और इसी के साथ आज की नर्शेल यही पर खतम होती है दोस्तों आगे मिलेंगे ऐसे किसी मज़ेदार वीडियो में तब तक के लिए थैंक यू बरी मच पर वाचिंग कीप वाचिंग वाचन पॉइंट